हाय एवरीवन, मैं हूं फ़िज़ा खान और आप सभी का मेरे चैनल studywithme में स्वागत है। तो अगेन मैं आप लोगों के लिए एक न्यू स्टोरी लेकर आई हूं और स्टोरी के थ्रू हम लोग अपनी इंग्लिश रीडिंग को इम्प्रूव करते हैं, क्योंकि जिन लोगों की इंग्लिश थोड़ी वीक होती है, रीड करने में जिन्हें प्रॉब्लम होती है, वो लोग अगर डेली बेसिस पे थोड़ी बहुत भी रीडिंग कर ले स्टोरी तो उनकी रीडिंग जो है काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो जाती है। तो इसलिए मैं आप लोगों के लिए स्टोरी लेकर आती हूँ। तो आइए आज की स्टोरी का टाइटल देखते हैं। आज की स्टोरी का टाइटल है the lion and the bull, यानी शेर और बुल यानी बैल। The lion wanted to hunt the bull for dinner, यानी द lion यानी शेर, वांटेड यानी चाहता था, टू हंट यानी शिकार, हंट का मतलब होता है शिकार करना, यानी शिकार करना चाहता था, द बुल यानी बैल का, फॉर डिनर यानी रात के खाने के लिए, यानी शेर रात के खाने के लिए बैल का शिकार करना चाहता था। He decided to trick him, यानी उसने तय किया, डिसाइडेड यानी तय किया, फैसला किया, टू ट्रिक हिम यानी उसे धोखा देने का। ट्रिक का मतलब होता है धोखा देना, छल कपट, ट्रिक का मतलब तरकीब भी होती है। तो उसने कुछ तरकीब सोचा, तरकीब सोचना का मतलब यही है कि कुछ झूठ या उसे धोखा देने के लिए ही तरकीब सोचा है। तो बस वही कि वो उसने तय किया उसे धोखा देने का। He approached the bull and said, यानी ही अप्रोचेड वो पहुंचा। देखिए अप्रोचेड का मतलब होता है पहुंचना या आया, दोनों ही होता है, आया भी होता है और पहुंचना भी होता है। तो वो पहुंचा द बुल यानी बैल के पास, एंड सेड और कहा, फ्रेंड दोस्त, I have sacrificed a sheep and I invite you for a grand feast at my place, यानी दोस्त आई हैव सेक्रीफाइस्ड यानी कुर्बान किया है मैंने। सेक्रीफाइस्ड का मतलब होता है कुर्बान करना, त्याग देना। तो मैंने कुर्बान किया है आ शीप यानी एक भेड़ को, एक भेड़ को मैंने कुर्बान किया है। एंड आई इनवाइट यू यानी मैं दावत देता हूँ तुम्हें, for a grand feast, grand मतलब आलिशान और फीस्ट का मतलब उत्सव, समारोह, यानी एक आलिशान समारोह के लिए, एट माय प्लेस यानी मेरे जगह पर, यानी मैंने एक भेड़ को कुर्बान किया है और तुम्हें इनवाइट करता हूँ मेरे जगह पर के एक आलिशान उत्सव के लिए, एक आलिशान उत्सव के लिए मैं तुम्हें इनवाइट करता हूँ मेरे जगह पर।
The bull accepted the invitation यानी बुल बैल ने एक्सेप्ट किया यानी कबूल कर लिया द इनविटेशन यानी दावत को कबूल कर लिया। He saw huge ladle and pots of boiling water but no slaughtered sheep यानी ही सॉ उसने देखा ह्यूज यानी बड़ा सा लैडल यानी चम्मच, कलछी कलछी जिसे बोलते हैं। कलछी या कुलछी पता नहीं क्या बोलते हैं, मुझे वो नहीं मालूम है बट लैडल का मतलब चम्मच होता है। तो उसने देखा एक बड़ा सा चम्मच एंड पॉट यानी बर्तन ऑफ बॉइलिंग वाटर यानी उबलते हुए पानी का पॉट यानी बर्तन, उबलते हुए पानी का बर्तन देखा। बट नो स्लाउटरेड शीप यानी ज़बह किया हुआ, स्लाउटरेड का मतलब होता है ज़बह किया हुआ, यानी लेकिन नहीं देखा, नो यानी नहीं देखा, स्लाउटरेड शीप यानी ज़बह किया हुआ भेड़ को उसने नहीं देखा, यानी उसने देखा है एक बड़ा सा चम्मच देखा, उबलते हुए पानी का बर्तन देखा, लेकिन ज़बह किया हुआ शीप को उसने नहीं देखा। He departed without saying a word यानी ही डिपार्टेड, डिपार्टेड का मतलब होता है चला जाना, यानी वो चला गया विदाउट सेइंग यानी बिना कुछ कहे, अ वर्ड यानी एक अल्फाज भी, यानी एक अल्फाज भी बिना कुछ कहे वो चला गया। I did no harm to you यानी मैंने नहीं किया हार्म यानी नुकसान, टू यू यानी तुम्हें, यानी मैंने तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। कॉल्ड यू बुलाया तुम्हें, तुम्हें बुलाया, कॉल्ड यू यानी तुम्हें बुलाया, यानी शेर जो है उससे कह रहा है कि तुम बिना कुछ कहे चले गए, मैंने तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, तुम्हें बुलाया, माय फ्रेंड यानी मेरे दोस्त, मैंने तुम्हें बुलाया, कोई नुकसान तुम्हें नहीं पहुंचाया। And invited you for feast but you left without any reason यानी मेरे दोस्त, और इनवाइट किया यानी दावत दी, यू तुम्हें, फॉर फीस्ट यानी उत्सव के लिए दावत दी, बट यू लेफ्ट लेकिन तुम चले गए, लेफ्ट का मतलब होता है छोड़ देना, चले गए, यानी उसने आ, वो जो है चला गया, लेकिन तुम चले गए विदाउट एनी रीज़न यानी बिना कोई रीज़न के, बिना कोई वजह के तुम चले गए। यू थैंकलेस क्रेचर यानी तुम थैंकलेस यानी नाशुक्रे क्रेचर हो यानी मखलूक हो, यानी तुम नाशुक्रे मखलूक हो। क्रेचर यानी उर्दू में मखलूक होता है और हिंदी में जीव, यानी तुम नाशुक्रे जीव हो।
The bull replied यानी बुल ने रिप्लाइड या जवाब दिया, बैल ने जवाब दिया I did not see any slaughtered sheep यानी आई डिड नॉट सी यानी मैंने नहीं देखा एनी यानी कोई भी स्लाउटरेड यानी ज़बह किया हुआ शीप यानी भेड़ नहीं देखा, यानी मैंने नहीं देखा ज़बह किया हुआ भेड़, कोई भी भेड़ ज़बह किया हुआ नहीं देखा। इंस्टेड इंस्टेड का मतलब होता है के बदले, यानी इंस्टेड उसके बदले, किसके बदले? यानी उसने ये सब तो नहीं देखा, लेकिन उसके बदले उसने क्या देखा? उस इंस्टेड यानी इसके बदले you had made preparation for dining on beef यानी तुमने हैड मेड प्रिपरेशन यानी तैयारी कर चुक, तुम तैयारी कर चुके थे। हैड मेड का मतलब होता है मेड मतलब किसी भी काम को करना और प्रिपरेशन मतलब तैयारी, यानी तुमने तैयारी कर रखी थी या तुमने तैयारी किया था फॉर डिनिंग यानी रात के खाने के लिए ऑन बीफ यानी गाय के गाय के गोश्त पर, यानी वो कहना चाहता है बैल कि मैंने वहाँ कोई भी ज़बह किया हुआ शीप नहीं देखा, उसके बदले में तुमने तैयारी कर रखी थी ए, रात के खाने के लिए एक गोश्त, एक आ, गाय के गोश्त पर, यानी गाय के गोश्त पर तुमने रात के खाने की तैयारी कर रखी थी, ये उसने बैल ने कहा। तो आइए इस स्टोरी का मोरल देखते हैं। तो इस स्टोरी का मोरल है don't get swayed away by sweet words, यानी डोंट गेट स्वेड यानी मत बहलो। स्वेड का मतलब होता है बहलना, डोलना, इस तरह से स्वेड की मीनिंग है, यानी मत डोलो या मत बहलो अवे बाय स्वीट वर्ड्स, यानी स्वीट वर्ड्स से यानी मीठी बातों से मत बहलो, मत बहको। यानी इस मो, इस मोरल का मतलब ये है कि कोई अगर मीठी अल्फाज से कुछ कह रहा है तो उसकी मीठी अल्फाज पे मत आओ, यानी उसके दिल में क्या है कोई नहीं बता सकता कि वो क्या चाहता है, तो मीठी अल्फाज पे मत जाना कभी भी। तो आई होप कि आप लोगों को स्टोरी समझ में आ गई होगी और पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। बाय।